नमस्कार, BCN news के प्रदेश के खबरों में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो डालते एक नजर आज के प्रदेश के खबरों पर। शहीद कैप्टन आशुतोष के नाम से किसी चौराहे पर उनका स्मारक बनाना चाहिए, ऐसे मांग उनके पिता द्वारा की गई है। घैलाढ़ प्रखंड के जिला परिषद सदस्य क्रांतिकारी महिला नेत्री एवं सभी महिलाओं एवं बहनों के दिल पर राज करने वाले नूतन कुमारी आर्यन एवं उनके पिता जिला परिषद प्रतिनिधि समाजसेवी क्रांतिकारी नेता डॉक्टर विनीत कुमार आर्यन, इन्होंने डीएम एवं एसडीओ को एसडीओ से मुलाकात कर यह मांग की है। साथ ही एसडीओ और डीएम द्वारा यह मांग जायज होने की बात कहकर जल्द ही इस पर कार्य करने की बात कही। बिहार मधेपुरा से BCN news के लिए आरजू अंसारी की रिपोर्ट। 12 जनवरी 2021 को जिला पदाधिकारी श्याम बिहारी मीना की अध्यक्षता में कोविड 19 वैक्सीनेशन के हेतु गठित जिला टास्क फोर्स की बैठक समाहरणालय सभागार में आहुति बैठक की गई। 16 जनवरी 2021 से प्रारंभ होने वाले प्रथम फेज के टीकाकरण संबंधित की गई जा रही आवश्यक तैयारियों की समीक्षा इस बैठक में की गई। साथ ही सरकार के दिशा निर्देशों के आलोक में प्रथम फेज में सभी स्वास्थ्य कर्मियों का टीकाकरण किया जाना है। BCN news के लिए बिहार मधेपुरा से आरजू अंसारी की रिपोर्ट। कृषि कानून के खिलाफ मधेपुरा के समाहरणालय पर महागठबंधन के तत्वावधान में किसानों ने विशाल मार्च निकाला है।
आक्रोश मार्च Madhepura new bus stand से निकलकर शहर के मुख्य चौराहे से गुजरती हुई समाहरणालय पहुंचती। प्रदर्शन के कारण पूरा शहर अस्त व्यस्त रहा। प्रदर्शनकारियों की बड़ी संख्या रहने के कारण समाहरणालय द्वार के सामने घंटों एनएच 107 पर आवागमन ठप रहा। समाहरणालय द्वार पर ही महागठबंधन के संयोजक भारतीय जनता पार्टी नेता प्रमोद प्रभाकर की अध्यक्षता में उपस्थित जनसमूह एवं आंदोलनकारी किसानों को संबोधित करते हुए सदर राजद विधायक एवं बिहार सरकार की पूर्व मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने कहा कि केंद्र की मोदी सरकार काला कृषि कानून वापस ले, नहीं तो इससे गंभीर परिणाम होंगे। उन्होंने कहा कि केंद्र की सरकार न सिर्फ किसान विरोधी है बल्कि किसानों की हत्यारणी है। उन्होंने कहा कि दिल्ली के बॉर्डर पर काला कानून के खिलाफ आंदोलन पर डटे किसानों की मौत का आखिर कौन है जिम्मेदार। विधायक प्रोफेसर चंद्रशेखर ने कहा कि किसानों की अपेक्षा नहीं सहेंगे, किसान संगठनों के नेता से वार्ता करे सरकार, अन्यथा चैन से रहने नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि संसद के अंदर संवैधानिक मापदंडों का धज्जियां उड़ाते हुए यह कानून पारित किया गया, जो किसान विरोधी ही नहीं जन विरोधी भी है। इस कानून से देश की खाद्य सुरक्षा ध्वस्त हो जाएगी। इस कानून के लागू होने से आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 स्वतः ध्वस्त हो जाएगी। इससे जमाखोरी और कालाबाजारी बढ़ेगी, जिससे देश को भीषण महंगाई का सामना करना पड़ेगा।
यह कानून पूरी तरह कॉरपोरेट परस्त कानून है। विधायक प्रोफेसर चंद्रशेखर ने कहा कि आज देश में संकट है। केंद्र की सरकार खेती और किसानों को कॉरपोरेट के हाथों गिरवी रख किसानों को गुलाम बनाना चाहती है। देश के किसान इसे कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने खेत बचाने और देश बचाने के लिए देश और प्रदेश के किसानों को संगठित होकर आंदोलन तेज करने का आह्वान किया और कहा कि जब तक यह काला कानून वापस नहीं होता, किसानों का संघर्ष जारी रहेगा। राजद के प्रदेश महासचिव विजेंद्र प्रसाद यादव ने कहा कि कानून बनने के पहले से ही देश भर में अडानी के लाखों टन भंडारण करने की क्षमता वाले बड़े-बड़े गुलाम बन गए, एग्रो कंपनी बन गई। यह प्रमाणित करता है कि सरकार कॉरपोरेट के हित के लिए यह कानून लाई है। राजद के प्रदेश महासचिव देवकिशोर यादव ने कहा कि यह तीनों काला कानून का ड्राफ्ट किसी कॉरपोरेट घराने के दफ्तर में तैयार हुआ था। यह कानून पूरी तरह से अडानी और अंबानी के फायदे के लिए बनाया गया है। कांग्रेस के जिला अध्यक्ष सत्येंद्र कुमार सिंह यादव ने कहा कि यह खेती का कॉरपोरेटाइजेशन है। बाजार आधारित खरीद फरोख्त व्यवस्था और सुमित स्टॉप और कंट्री फार्मिंग कर किसानों को तबाह और बर्बाद करने की साजिश है। महागठबंधन ने संयोजक एवं भाकपा के राष्ट्रीय परिषद के सदस्य ने कहा कि इस कानून से जमाखोरी और कालाबाजारी बढ़ेगी और इसका सीधा असर खाद्य पदार्थों की महंगाई पर पड़ेगी। जब टैक्स फ्री खेल चलेगा तो मंडी तबाह हो जाएगी और जब मंडी नहीं रहेगी तो सरकार हजारों लाखों एकड़ जमीन कौड़ियों के दामों पर चहेते कॉरपोरेट के हाथों बेच देगी। प्रभाकर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट भी केंद्र सरकार को जमकर फटकार लगाई है। बावजूद इसके अगर मोदी सरकार काला कृषि कानून वापस नहीं लेती तो संघर्ष तेज होगी। माकपा के जिला मंत्री मनोरंजन सिंह एवं राज्य कमेटी सदस्य गणेश मानव ने कहा कि आंदोलन तरत किसानों को टुकड़े टुकड़े गैंग बताने वाले अपने दामन में झांक कर देखिए। यह देशद्रोही ताकत आज देश को नीलाम करने पर आतुर है। इसका मुंह तोड़ जवाब देश का किसान देगी। वरीय नेता रमन कुमार ने कहा कि सरकार की नीयत और नीति में खोट है। गोडसे के अनुयायी कभी किसान हितैषी नहीं हो सकते। माले के जिला संयोजक रामचंद्र दास एवं वरीय नेता के के सिंह राठौर ने कहा कि केंद्र और राज्य की सरकार किसान विरोधी है। उन्होंने कहा कि 2015 के तर्ज पर किसान आंदोलन को व्यापक और जुझारू बनाना होगा ताकि सरकार काला कानून को वापस लेने को मजबूर हो। महागठबंधन के सह संयोजक रामकृष्ण यादव एवं राजद के जिला महासचिव नजीरुद्दीन नूरी ने कहा कि किसान का बेटा और भाई देश की सीमा पर सरहद की सुरक्षा करता है। किसान हमारा पेट भरता है, हमको जिंदा रखता है, हम इसके साथ नाइंसाफी नहीं सहेंगे।
आलमनगर से महागठबंधन के पूर्व प्रत्याशी इंजीनियर नवीन कुमार निषाद ने कहा कि अन्नदाता किसानों की अपेक्षा नहीं सहेंगे। केंद्र सरकार होश में आए और आंदोलन तुरंत किसानों की मांगे पूरी करे, नहीं तो आर पार की लड़ाई होगी। आक्रोश मार्च में मुखिया अरविंद यादव, महागठबंधन के नेता अभिनंदन यादव, सुरेश कुमार यादव, अरुण कुमार यादव, अजय कुमार यादव, विकास कुमार मंडल, धीरेन्द्र यादव, विश्वनाथ यादव, वामपंथी नेता शैलेंद्र कुमार, अनिल भारती, सीताराम रजक, शंभु शरण भारतीय, ललन कुमार, शंभु क्रांति, वसीम उद्दीन उर्फ नन्हे, दिलीप पटेल, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद जहांगीर, नवीन कुमार, मोहम्मद चांद, उमाकांत सिंह, जगत नारायण शर्मा, मोहम्मद परवेज, राजद नेता रमेश सिंह, रविशंकर यादव, किसान नेता प्रकाश पिंटू, अनिल यादव, मजदूर नेता योगेंद्र राम, दिनेश ऋषिदेव, राजद नेता सिंहेश्वर यादव, पंकज यादव, अर्जुन यादव, संजीव कुमार, विकास चंद्र यादव, रमन कुमार, राजीव कुमार, राणा कुमार, गोसाई ठाकुर, विश्वजीत कुमार, डॉक्टर राजेश रतन मुन्ना, पप्पू यादव, भूषण यादव, इंदु यादव, आलोक कुमार मुन्ना, गोपाल यादव, विनय कुमार सिंह, विलास यादव, वीरेंद्र यादव, अनिल यादव, अभय श्रीवास्तव, राजू कुमार यादव, सुनील यादव, अनिल यादव, उमेश यादव, नित्यानंद यादव, गौरी शंकर, दिलीप यादव, गजेंद्र राम, सुभाष गुप्ता, सागर चौधरी, युवा नेता जितेंद्र कुमार मुन्ना, मनोज राम, विमल विद्रोही, नेपोलियन, मोहम्मद सद्दाम, मोहम्मद आलम, छात्र नेता निशांत यादव, जापानी यादव, रितेश यादव, माधव मंडल, संत यादव, अमरेंद्र यादव, आनंदी मंडल, रिंकू साह आदि बड़ी संख्या में किसान शामिल थे। अंत में नौ सूत्री मांगों का स्मारक पत्र जिला पदाधिकारी को सौंपा। BCN news के लिए बिहार मधेपुरा ब्यूरो चीफ आरजू अंसारी की रिपोर्ट।
मधेपुरा के सिंहेश्वर स्थित Jannayak Karpoori Thakur medical college and hospital में एक बार फिर परिचारिका ए ग्रेड स्टाफ नर्सों ने मानदेय भुगतान को लेकर अधीक्षक कार्यालय के सामने हंगामा किया। साथ ही क्लर्क पर 20% कमीशन मांगने का आरोप भी लगाया गया। इस बाबत एएनएम प्रियंका कुमारी ने बताया कि हम लोग चयन के बाद 3 मार्च 2020 से ही मेडिकल कॉलेज में कार्यरत है और स्थायी नियुक्ति के कारण बिहार सरकार और मेडिकल कॉलेज के अधीक्षक के आदेश से हम लोगों को 20 अगस्त 2020 को विरमित कर दिया गया। तब हम लोगों को स्थायी नौकरी मिली। वह योगदान के लिए चले गए, जहां जाने से पहले और इस दौरान सिर्फ मार्च और अप्रैल का ही हम लोगों को भुगतान 135 में से 117 लोगों को किया गया है। उसमें भी 18 लोगों को कुछ नहीं दिया गया। बाकी बचे 4 माह का भुगतान अभी तक नहीं किया जा सका है और हम लोगों के द्वारा बार-बार आग्रह करने के बावजूद यहाँ पर हम लोगों को बरगला दिया जाता है और भुगतान के लिए टाल मटोल किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि इस दौरान कोविड नाइन्टीन में मिलने वाली प्रोत्साहन राशि भी नहीं दी गई। वहीं अधीक्षक साहब का कहना है कि मैन पावर नहीं है, इसलिए अभी हम सैलरी देने में असमर्थ है।
इधर एएनएम प्रियंका कुमारी के साथ कई ए ग्रेड स्टाफ नर्स ने बताया कि क्लर्क ने सैलरी का भुगतान के लिए 20 प्रतिशत देने पर सात दिन के अंदर भुगतान कर दिया जाएगा। इस बाबत सहायक क्लर्क ने बताया कि अलाउनमेंट नहीं आया, जिससे जिस कारण भुगतान नहीं हो पा रहा है। वही 20 प्रतिशत के आरोप को सिरे से खारिज करते हुए कहा कि एक भी स्टाफ नर्स यह कह दे कि मैं उन्हें पहचानता भी हूँ। भुगतान नहीं होने के कारण और महिला होने का लाभ उठाकर बेबुनियाद आरोप लगा रही है। सभी ए ग्रेड स्टाफ ने अधीक्षक और प्रिंसिपल से मिलकर अपना आवेदन दिया। BCN news के लिए बिहार मधेपुरा से आरजू अंसारी की रिपोर्ट। तो आज के प्रदेश की खबरों में वक्त हो चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरों से रूबरू होने के लिए आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।